अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmi Sharif, welcome to FH2 classes. आज की इस वीडियो में हम लोग MAHA TAIT का जो SET 3 है उसके जो अदर टॉपिक्स है जैसे science, social science, general knowledge, ये सारे मिलाकर हम कवर करेंगे। मतलब इसमें ये सबको मिलाकर कितने क्वेश्चन आए थे हम इनको जनरली एनालिसिस करेंगे। देखिए जो REASONING के थे उसको मैंने सेपरेटली पूरे क्वेश्चन बताई हूँ आपको एक्सप्लेन करके कि किस तरह से REASONING के क्वेश्चन आए थे, कितने आए थे, किस किस टाइप के आए थे। इंग्लिश की एक अलग वीडियो हम बना चुके हैं। उसके बाद इंग्लिश के बाद हम लोगों ने सीडीपी के क्वेश्चन भी हम लोगों ने कवर कर लिए हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग SCIENCE और अदर सब्जेक्ट से रिलेटेड, अ, कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे कि किस तरह से किस किस टाइप के या किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे 2017 में। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, which is the first element of the periodic table. अब देखिए ये पीरियोडिक टेबल से रिलेटेड यानी ये थोड़ी हायर क्लास का है, नाइन्थ या टेंथ की स्टैंडर्ड में आपको ये पीरियोडिक टेबल मिल जाएगा। तो वहाँ पर हमको पूछा जा रहा है कि फर्स्ट एलिमेंट कौन सा है, कौन सा फर्स्ट एलिमेंट यानी पीरियोडिक टेबल की शुरुआत जो है वो कौन से एलिमेंट से होती है। देखिए ये पीरियोडिक टेबल आपके सामने मौजूद है, तो हम देख सकते हैं कि पीरियोडिक टेबल की जो शुरुआत है, जो स्टार्टिंग है वो किससे हो रही है, हाइड्रोजन से हो रही है। ओके, तो इसका जो सही जवाब होगा फिर क्या होना चाहिए, हाइड्रोजन होना चाहिए। ये पीरियोडिक टेबल आपके सामने, इनके एटॉमिक मास नंबर भी गिवन है यहाँ पर। ओके, तो इस हिसाब से हमको हाइड्रोजन का नंबर मालूम करना है कि हाइड्रोजन या सॉरी शुरुआत पीरियोडिक टेबल की कौन से एलिमेंट से होती है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हाइड्रोजन से इसकी शुरुआत हो रही है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है हाइड्रोजन, इसका सही जवाब होगा। ओके, अगला सवाल है the velocity of light is maximum in, यानी जो लाइट की वेलोसिटी है, जो रोशनी की रफ्तार है वो कहाँ पर ज़्यादा होती है, कहाँ पर तेज़ रफ्तारी से रोशनी पास होती है या लाइट पास होती है। इसके ऑप्शन है डायमंड के अंदर, वाटर के अंदर, वैक्यूम के अंदर या ग्लास के अंदर, यानी हीरे में, पानी में, खला में या शीशे में। तो देखिए जो रोशनी की रफ्तार जो है वो वैक्यूम में यानी खला में बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा वैक्यूम। ये आपको याद रखना है, ये भी आपको 8, 9 या 10th की बुक में मिल जाएगा। रोशनी की रफ्तार 9th या 10th में है आई थिंक ये। तो रोशनी की रफ्तार, आवाज़ की रफ्तार, ऐसी कंसेप्ट आपको पढ़कर जानी है, यानी SCIENCE से रिलेटेड, फिजिक्स और केमिस्ट्री से रिलेटेड आपको सारी बातें पढ़ना है, इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Teachers Day in India is celebrated to observe the birth anniversary of यानी जो इंडिया के अंदर जब हम पाँच सितंबर को जो टीचर डे मनाते हैं, वो किसके बर्थ एनिवर्सरी पर मनाते हैं? तो देखिए ये जो डॉक्टर राधा कृष्णन थे, सर्वपल्ली राधा कृष्णन इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी होती है, इनका जो बर्थडे होता है, उसके दिन हम लोग क्या करते हैं, टीचर्स डे सेलिब्रेट करते हैं। तो यहाँ पर इसका जो है ऑप्शन नंबर सी सही जवाब होगा, doctor S Radhakrishnan. Okay, next question है what is the atomic mass of deuterium. अब देखिए यहाँ पर भी पीरियोडिक टेबल से रिलेटेड ही ये क्वेश्चन है कि डेट्रियम का एटॉमिक मास कितना है। ओके, तो यहाँ पर देखिए इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर सी है दो। कितना है उसका एटॉमिक मास, यहाँ पर देखिए हम देख सकते हैं एटॉमिक मास कितना है उसका, दो गिवन है। आपको पीरियोडिक टेबल एक बार अच्छे से देखना है, उसमें atomic mass number, atomic mass कहाँ से शुरुआत हो रही है, कहाँ पर ख़त्म हो रहा है, इस तरह से जो मेन मेन पॉइंट है आपको वो याद रखना है पीरियोडिक टेबल में, क्योंकि दो क्वेश्चन अभी पीरियोडिक टेबल से ही SET 3 में आ चुके हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following do not come under the category of heterotroph, यानी जो फॉलोइंग जो गिवन है, जो मंदरजा ज़ैल हमको गिवन है, उनमें से ऐसे कौन है जो हेट्रोट्रॉप के कैटेगरी में नहीं आते हैं। तो यहाँ पर देखिए हर्बीवोरस है फर्स्ट, यानी शाकाहारी, यानी ऐसे ऐसे एनिमल्स जो सिर्फ प्लांट खाते हैं, यानी ये सेकेंडरी स्टेज पर आ जाते हैं। देखिए फूड चेन अगर आप देखते हैं तो फूड चेन के अंदर अगर फर्स्ट हम देखते हैं तो फर्स्ट हमको दिखता है प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर यानी कौन से हो जाते हैं, प्लांट जो कि खुद अपनी गिज़ा तैयार करते हैं, यानी ये ऑटोट्रॉफ में आते हैं। ओके, अब ऑटोट्रॉफ में प्रोड्यूसर, सिर्फ प्रोड्यूसर ऐसे हैं जो ऑटोट्रॉफिक यानी जो अपनी गिज़ा खुद तैयार करते हैं। उसके बाद हर्बीवोरस, कार्निवोरस और ओमनीवोरस, ये तीनों भी ऐसे हैं जो अपनी गिज़ा के लिए दूसरों पर डिपेंड करते हैं। देखिए एक बार हम देख लेते हैं हर्बीवोर सॉरी हेट्रोट्रॉप क्या है। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर, a heterotroph is an organism that eats other plants or animals for energy and nutrients. The term stem from the Greek word hetero for other and troph for nourishment. यानी हेट्रोट्रॉप ऐसे ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो कि ईट अदर प्लांट्स और एनिमल, यानी जो दूसरे प्लांट या एनिमल को ईट करते हैं, खाते हैं एनर्जी और न्यूट्रिएंट के लिए, न्यूट्रिशन के लिए। ओके, द टर्म, अब ये जो टर्म है हेट्रोट्रॉफ ये कहाँ से लिया गया है, ग्रीक से लिया गया है। हेट्रो का मीनिंग होता है अदर और ट्रॉफ का मीनिंग होता है नरिशमेंट, यानी दूसरों पर डिपेंड करते हैं ये अपने एनर्जी के लिए, अपने नरिशमेंट के लिए। तो देखिए जो कंज्यूमर, जो ऑटोट्रॉप है उसके अंदर क्या आता है, प्रोड्यूसर आता है, यानी प्लांट आ जाते हैं जो कि अपनी गिज़ा खुद तैयार करते हैं। और हेट्रोट्रॉप के अंदर जो है, हेट्रोट्रॉप के अंदर आपको कार्निवोरस, ओमनीवोरस, हर्बीवोरस, ये सारे मिलेंगे, यानी ये सेकेंडरी आ जाते हैं। ओके, क्योंकि इन्हें हम कंज्यूमर कहते हैं। प्रोड्यूसर कौन हो गए? प्लांट हो गए जो अपनी ग़िज़ा खुद तैयार करते हैं। और हेट्रोट्रॉप में कौन आते हैं? वो सारे ऑर्गेनिज्म जो कि कंज्यूमर होते हैं, यानी जो अपनी ग़िज़ा के लिए दूसरों पर डिपेंड करते हैं। तो देखिए अब हम सवाल की तरफ जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने देखे कि हेट्रोट्रॉप कौन से एनिमल होते हैं? कंज्यूमर होते हैं, यानी ऐसे ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपनी ग़िज़ा के लिए दूसरों पर डिपेंड करते हैं। तो हर्बीवोरस है, शाकाहारी है, लेकिन फिर भी वो प्लांट के ऊपर डिपेंड करता है अपने फूड के लिए। कार्निवोरस यानी ऐसे जो दूसरे एनिमल्स को खाते हैं, ये भी कंज्यूमर है, ये भी दूसरों पर डिपेंड करते हैं। और ओमनीवोरस यानी ऐसे हैं जो प्लांट और एनिमल दोनों को भी खाते हैं, तो ये भी क्या हो जाएंगे? कंज्यूमर हो जाएंगे, ये भी दूसरों पर डिपेंड करेंगे। यानी ये तीनों के तीनों कैटेगरी जो है ये हेट्रोट्रॉप के अंदर आती है। तीनों के तीनों कैटेगरी हमको कहाँ देखने को मिलती है? ये हेट्रोट्रॉप के अंदर। ये तीनों भी जो कैटेगरी है ये हमको हेट्रोट्रॉप में देखने को मिलती है। ओके, तो यानी इनमें से ऐसा कोई भी नहीं है जो कि हेट्रोट्रॉप की कैटेगरी में नहीं आता है, तीनों के तीनों उसमें आते हैं। हेट्रोट्रॉप यानी क्या? कंज्यूमर। ओके, और ऑटोट्रॉप यानी क्या? प्रोड्यूसर। आपको ये बातें याद रखनी, यानी आपको ग़िज़ाई ज़ंजीर जो है फूड चेन है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है ये। तो फूड चेन को आपको अच्छे से देखना है, उसमें प्राइमरी कौन है, सेकेंडरी कौन है, यानी इब्तदाई सतह पर कौन आता है, सानवी सतह पर कौन आता है, सलासी सतह पर कौन आता है, इस तरह से उनकी कुछ डिवीज़न किया गया है। तो आपको जो है फूड चेन को अच्छे से पढ़कर जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which plant is called herbal Indian doctor, यानी कौन से प्लांट को, ऐसा कौन सा पौधा है जिसको नबाताती इंडियन डॉक्टर कहा जाता है? मतलब एज अ हम कहेंगे मेडिसिन उसका इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है। तो कौन सा ऐसा प्लांट है? आंवला है, मैंगो है, नीम है या तुलसी है? तो देखिए आंवला जो है, आंवला का इस्तेमाल एज ए मेडिसिन ज़्यादा पैमाने पर किया जाता है, तो इसको क्या कहा जाता है? हर्बल इंडियन डॉक्टर। किसे कहा जाता है? आंवला को। देखिए आप जवाब देख सकते हैं यहाँ पर, आंवला जो है इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, influence of human beings on environment can cause, यानी माहौल पर इंसान के असर का सबब क्या हो सकता है, यानी इंसान की वजह से माहौल पर क्या असर हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट है एयर पोल्यूशन हो सकता है, नॉइज पोल्यूशन हो सकता है, क्राउडिंग हो सकती है, ये लास्ट वाला ऑप्शन है ऑल ऑफ the above. तो देखिए माहौल में जो एयर पोल्यूशन भी इंसानों की ही वजह से होता है, इंसानों की गाड़ियाँ, चूल्हे वगैरह ये सब चीज़ों से एयर पोल्यूशन होता है। नॉइज़ पोल्यूशन भी इंसानों की ही गाड़ियों का शोर हो गया, जैसे डीजे हो गया, ये इंसानों की ही चिल्ला चिल्लाने की आवाज़ें, तरह तरह का शोर, तो ये सब भी इंसान का ही पैदा करता है। और गर्दी, ये भी एक इंसान की ही क्राउडिंग जो है ये भी माहौल में इंसान की ही वजह से होता है। जब बहुत ज़्यादा तादाद में अनलिमिटेड लोग स्पेस के हिसाब से जमा हो जाते हैं तो वहाँ पर क्राउडिंग हो जाती है, यानी भीड़ भाड़ जमा हो जाती है। तो ये तीनों के तीनों जो है ये तीनों भी असरअंदाज होते हैं, यानी तीनों जो माहौल पर असर है, ये तीनों का ये इंसानों की वजह से ही होता है। तो इसका जो सही जवाब होगा क्या होगा? Option number D, all of the above. अगला सवाल है, फ्रूट्स कंटेन द फॉलोइंग, यानी फ्रूट्स के अंदर क्या क्या शामिल होता है? शुगर होती है, बिल्कुल होती है, क्योंकि उसके अंदर जो मिठास होती है, जो स्वीटनेस होता है वो शुगर की वजह से होता है। कार्बोहाइड्रेट एंड मिनरल्स होते हैं उसके अंदर, जी हाँ ये भी होते हैं, और विटामिन्स भी होते हैं। अगर कोई एक फ्रूट की मिसाल हम ले, जैसे ऑरेंज हो गया तो उसमें हमको विटामिन सी नजर आएगा। हर फ्रूट में कोई ना कोई डिफरेंट डिफरेंट विटामिन हमको नजर आते हैं। शुगर सभी में होती है जिसकी वजह से उसका टेस्ट आता है हमको, और कार्बोहाइड्रेट्स एंड मिनरल्स भी उसके अंदर शामिल होते हैं। तो इसका जो जवाब होगा वो होगा ऑल ऑफ दी अबव, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर इसका सही जवाब होगा ऑल ऑफ दी अबव. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following animal is considered to be the most loyal animal. तो देखिए ये जो सवाल है इसका जवाब के लिए हमको ऑप्शन की भी ज़रूरत नहीं है। हमको पता है कि डॉग जो है ये सबसे ज़्यादा लॉयल, सबसे ज़्यादा ईमानदार या वफादार जानवर समझा जाता है। इसके ऊपर कई फिल्में या बहुत सारे थॉट्स वगैरह भी बन चुके हैं कि कुत्ते से ज़्यादा या डॉग से ज़्यादा लॉयल या ईमानदार कोई जानवर नहीं है। इसीलिए हम घर की देखभाल के लिए, रखवाली के लिए एज अ वॉचमैन डॉग का ही इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर इसका जो सही जवाब होगा वो होगा डॉग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Nalanda university is in the state of, यानी नालंदा यूनिवर्सिटी कहाँ पर मौजूद है? ये GK से रिलेटेड क्वेश्चन हो जाएगा। तो नालंदा यूनिवर्सिटी कहाँ पर मौजूद है? ऑप्शन नंबर ए है Madhya Pradesh, option number B Jharkhand, C है बिहार और डी है वेस्ट बंगाल। तो देखिए जो नालंदा यूनिवर्सिटी है वो कहाँ पर मौजूद है? वो बिहार में है। ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, इस पे ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं कर सकते। जो फैक्ट है हमको वो वैसे ही रखना है, यानी बिहार में जो है नालंदा यूनिवर्सिटी मौजूद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्योग्राफी या जनरल नॉलेज भी कह सकते हैं हम इसको। A geostationary satellite has an orbital period of, यानी जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है बराबर, तो इसका जो ऑर्बिटल पीरियड है वो कितना है, मतलब एक ऑर्बिट कंप्लीट करने के लिए उसको कितना टाइम लगता है। जियो स्टेशनरी सैटेलाइट जो कि मसनूई सैयारा है, जो कि खला में छोड़ा गया है, जो कि वहाँ की आ, हमको अपडेट्स देता रहता है, या फिर जो इंडिया का वेदर है उससे रिलेटेड जो भी पेशन गोई है, जो भी अपडेट्स है वो हमको जो मसनूई सैयारे होते हैं इनके ज़रिए मालूम होता है। तो उसी में से जियो स्टेशनरी सैटेलाइट भी एक है। तो इसका पीरियोडिकल ऑर्बिटल पीरियड कितना है, मतलब एक ऑर्बिट कंप्लीट करने के लिए उसको कितना वक्त लगता है, तो उसको लगता है ट्वेंटी फोर आवर्स। कितने कितने आवर्स लगते हैं उसको? ट्वेंटी फोर आवर्स में वो अपना एक ऑर्बिट कंप्लीट करती है जियो स्टेशनरी सैटेलाइट।
तो यहाँ पर ऑप्शन में देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी जो है 24 फोर आवर्स इसका सही जवाब होगा कि एक ऑर्बिट कंप्लीट करने के लिए जियो स्टेशनरी सैटेलाइट को कितना दिन आ, कितना वक्त लगता है? 24 घंटे लगते हैं। अगला सवाल है SCIENCE से रिलेटेड है ये भी कि ultrasonic waves are those wave which यानी अल्ट्रासोनिक साउंड या अल्ट्रासोनिक लहरें ऐसी होती है जो ह्यूमन बींग्स कैन नॉट हियर यानी उसको इंसान नहीं सुन सकते, या ह्यूमन बींग्स कैन हियर या इंसान उसको सुन सकते हैं, या हैव हाई वेलोसिटी यानी उसकी रफ्तार बहुत ज़्यादा होती है, या हैव लार्ज एम्पलीट्यूड या उसका एम्पलीट्यूड बहुत बड़ा होता है। तो क्या है ये, हमको ये देखना है। तो देखिए अल्ट्रासोनिक साउंड ऐसा होता है जिसको ह्यूमन बींग्स नहीं सुन सकते, मतलब उसको इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए ही उसको नापा जाता है, उसको मोजा जाता है, उसे अल्ट्रासोनिक लहरें कहते हैं। तो ह्यूमन बींग उसको नहीं सुन सकता। ओके, तो इसका जो सही जवाब होगा क्या होगा वो human beings can not hear, ultrasonic waves को नहीं सुन सकते हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, the largest state in India by area is, यानी जो इंडिया की उसके एरिया के हिसाब से, रकबे के हिसाब से सबसे बड़ी स्टेट कौन सी है? नंबर ए है मध्य प्रदेश, नंबर बी है महाराष्ट्र, सी है उत्तर प्रदेश और डी है नन ऑफ दिस. तो देखिए इसका जो सही जवाब होगा वो नन ऑफ दिस होगा। क्यों? अभी बहुत से लोगों को कंफ्यूजन होगा कि उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश इनमें से एक हो सकता है, लेकिन हमको इनमें से ऑप्शन में से नहीं पूछा है। हमको क्या पूछा है कि इंडिया के अंदर उसके रकबे के लिहाज से, एरिया के हिसाब से सबसे बड़ी स्टेट कौन सी है, तो वो राजस्थान है। देखिए हम देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग कि अगर एरिया के हिसाब से अगर हम लोग जाते हैं तो देखिए राजस्थान का यहाँ पर फर्स्ट नंबर है, उसका एरिया स्क्वायर किलोमीटर में गिवन है। तो देखिए उसका एरिया हम लोग देख सकते हैं कितना है उसका, three lakh forty two thousand two hundred and thirty nine square kilometre जो है उसका एरिया है। तो एरिया के हिसाब से अगर हम देखें तो राजस्थान जो है सही जवाब होना चाहिए, लेकिन ऑप्शन में राजस्थान कहीं भी गिवन नहीं है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश उसके बाद आता है। ओके, तो इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, राजस्थान, लेकिन ऑप्शन में नहीं गिवन है तो फिर हमको क्या चूज करना होगा, नन ऑफ दिस. तो देखिए नन ऑफ दिस जो है इसका सही आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपको फिफ्थ या सिक्स की टेक्स्ट बुक में मिल जाएगा। Which of the following must be present in a first aid box, यानी जो फर्स्ट एड बॉक्स होता है उसके अंदर क्या-क्या बुनियादी चीज़ें मौजूद होनी चाहिए कि अगर कोई फौरी चोट लग जाए या कुछ हो जाए तो फौरी उसका इलाज करा, डॉक्टर के पास ले जाने से पहले फौरी उसको ट्रीट किया जा सके। तो फर्स्ट एड बॉक्स हर घर में मौजूद होना चाहिए। तो उसमें क्या होना चाहिए, which of the following must be presented, यानी कौन सी ज़रूरी या बुनियादी चीज़ें उसमें होनी चाहिए।
तो देखिए ऑप्शन नंबर एक है सेफ्टी पिन उसके अंदर होनी चाहिए, इंसेक्ट रेपेलेंट उसके अंदर होना चाहिए, दाफे हशरात उसके अंदर होना चाहिए, जैसे इंसेक्ट ये बोलते हैं ना हम उसको, जैसे डेटॉल वगैरह हो गया जिसकी वजह से जरासीम का इन्फेक्शन नहीं होता, तो इंसेक्ट रेपेलेंट यानी दाफे हशरात उसके अंदर होना चाहिए। बोथ ऑफ दीज या नन ऑफ दीज, तो देखिए दोनों भी चीज़ें उसमें होनी चाहिए, सेफ्टी पिन भी होनी चाहिए और इंसेक्ट रेपेलेंट भी उसके अंदर होना चाहिए। तो इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, बोथ ऑफ दीज होगा, बराबर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following sorry which of the following is not a language, यानी जो मंदरजा ज़ैल है उनमें से ज़बान कौन सी नहीं है। फ्रेंच है, जर्मन, थर्ड है चाइनीज़ और फोर्थ है नन ऑफ दीज। तो देखिए इनमें से जो चाइनीज़ है वो कोई आ, कोई ख़ास लैंग्वेज नहीं है, यानी चाइनीज़ नाम की ऐसी कोई भी लैंग्वेज मौजूद नहीं है। अब इसके पीछे क्या रीज़न है, बहुत सारे लोग लोगों को डाउट होगा कि चाइना के अंदर तो चाइनीज़ ही बोली जाती है, तो देखिए क्यों चाइनीज़ को लैंग्वेज नहीं कहा जाता, उसके पीछे भी एक रीज़न है, मैं आपको बताती हूँ। देखिए क्या रीज़न है, the only reason for saying that might be that Chinese actually is not just one language but a group of languages with a common writing system. यानी जो चाइनीज़ है वो कोई एक ख़ास ज़बान नहीं है बल्कि कई ज़बानों का ग्रुप है वो, मतलब जो डायलॉग होते हैं, जो लोकल ज़बानें होती हैं, उनको मिलाकर एक कॉमन राइटिंग सिस्टम बनाया गया है। Different varieties of Chinese like Mandarin and Cantonese are often referred to as a dialect but are not mutually intelligible. यानी उसके अंदर अलग अलग तरह के डायलेक्ट्स जो है शामिल किए गए हैं, बोली भाषाओं को शामिल करके चाइनीज़ लैंग्वेज तैयार की गई है। There are a great many of these and they are all refer to as Chinese because all use a common. और ऐसी बहुत सारी जो डायलॉग, बहुत सारी बोली भाषाएँ मौजूद है जिनको मिलाकर चाइनीज़ में शामिल किया जाता है। तो इसके लिए जो चाइनीज़ है वो कोई एक ख़ास ज़बान नहीं है, मतलब वो ग्रुप ऑफ लैंग्वेजेस है। चाइनीज़ नाम की कोई भी एक ज़बान मौजूद नहीं है, उसके अंदर कई ज़बानें, कई भाषाएँ, कई बोली भाषाएँ मिक्स है। वैसे ही इंडियन, इंडियन भी अगर हम देखेंगे तो इंडियन भी कोई भी लैंग्वेज हमको ऐसी नज़र नहीं आती, क्योंकि इंडिया के अंदर भी अलग अलग इलाकों में अलग अलग ज़बानें बोली जाती हैं। तो वैसे ही इंडियन भी कोई लैंग्वेज नहीं है। ओके, तो यहाँ पर जो है इसका जो सही जवाब क्या होगा फिर, चाइनीज़ इसका सही जवाब होगा कि चाइनीज़ स्पेसिफिक कोई भी एक लैंग्वेज नहीं है, बल्कि ये ग्रुप ऑफ लैंग्वेजेस, इसमें बहुत सारी बोली भाषाएँ मौजूद हैं। नेक्स्ट देखिए, the Wankhede stadium is at, जो वानखेड़े स्टेडियम है वो कहाँ पर मौजूद है? तो देखिए जो वानखेड़े स्टेडियम है वो मुंबई में मौजूद है। फैक्चुअल क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, for which of the following activity is water not required, यानी ऐसी कौन सी सरगर्मी है जिसके लिए पानी की ज़रूरत नहीं होती है। कुकिंग, कुकिंग के लिए तो होती है, बाथिंग उसके लिए भी पानी ही चाहिए, वाटरिंग ऑफ प्लांट्स, अब यहाँ पर तो उसके नाम में ही मौजूद है कि, अ, प-, पौधों को पानी देना, तो इसका जो आंसर आएगा नन ऑफ the above आएगा, मतलब ऐसा कोई भी काम नहीं है जो गिवन है उसमें से जो पानी के बिना हम कर सकते हैं। तो इसका जो सही जवाब होगा फिर क्या होगा, ये नन ऑफ अबव होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, this strain of rice was one of the first high yielding varieties of seeds develop in the world, name it. यानी चावल की कशी दुनिया में तरक्की याफ्ता बीजों की सबसे पहली हाई, हाई पिच किस्मों में से एक था, इसका नाम क्या है। तो कौन सी किस्म ऐसी थी जो दुनिया में जो चावल की हाई यील्डिंग वैरायटी थी, मतलब जिसके बीज के जरिए चावल की ज़्यादा पैदावार हासिल की जा सकती थी, तो वो कौन सी है हमको पहचानना है। तो ऑप्शन नंबर एक है I R eight, I S seven, R S eight और आर वी नाइन। तो इसका जो सही जवाब है वो I R eight है। क्या है इसका सही जवाब? I R eight, जो high yielding variety of seeds है चावल के लिए, राइस के लिए। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, which of the following is not a country, यानी जो दर्ज ज़ैल में से कौन सा मुल्क नहीं है। पहला है किर्गिस्तान, फिर दूसरा है तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और कजाकिस्तान। तो देखिए कजाकिस्तान ऐसी कोई कंट्री नहीं है, कजाकिस्तान है वहाँ पर, लेकिन कजाकिस्तान ऐसी कोई भी कंट्री मौजूद नहीं है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the normal heart beat of a human being, यानी एक ह्यूमन बीइंग की नॉर्मल हार्ट बीट, दिल की धड़कन क्या होती है। तो सभी को पता है ये कि सेवेंटी टू, अ, बी पी एस होती है, यानी 72 जो है उसकी जो नॉर्मल, अ, ह्यूमन बीइंग की जो नॉर्मल हार्ट बीट है वो मानी जाती है। ओके, तो 72 बी पी एम इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a non money bill passed by the parliament can be return by the president, यानी ऐसा, अ, जो पार्लियामेंट की तरफ से मंजूर नॉन मनी बिल सदर की तरफ से वापस किया जा सकता है, मतलब कितनी बार उसको वापस किया जा सकता है जो नॉन मनी बिल होता है, यानी जो मनी से रिलेटेड नहीं होता है, ऐसा बिल जो पार्लियामेंट, अ, बाय द पार्लियामेंट, तो पार्लियामेंट के जरिए पार्लियामेंट की तरफ से जो नाम मंजूर हो चुका है तो उसको कितनी बार रिटर्न किया जा सकता है, प्रेसिडेंट के जरिए कितनी बार उसको रिटर्न किया जा सकता है। यानी नॉन मनी बिल यानी कौन सा बिल जो पैसों से लेन देन से या पैसों से रिलेटेड नहीं है उसे नॉन मनी बिल कहा जाता, अ, कहा जाता है। तो pass by the parliament can be return by the president, जो कि पार्लियामेंट ने पास कर दिया और प्रेसिडेंट उसको कितनी बार रिटर्न कर सकता है, सदर की तरफ से वापस किया जा सकता है कितनी मर्तबा, एक मर्तबा, नेवर, ट्वाइस यानी दो मर्तबा या एनी ऑफ टाइम। तो एक ही मर्तबा ऐसा बिल को क्या किया जा सकता है, रिटर्न किया जा सकता है वापस दिया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है W T O stand for देखिए ये जो अकवाम मुत्तहिदा की जो तंजीमें हैं, ये भी आपको एक बार देखनी है। अकवाम मुत्तहिदा जो यू एन ओ है, उसकी जितनी भी तंजीमें हैं, उसके शॉर्टकट नेम और उसके फुल नेम प्लस उनके सदर मुकाम वगैरह, ये सारी चीज़ें भी आपको अच्छे से पढ़नी है। देखिए महा टी के अंदर भी इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और टेट के अंदर भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिले हैं। तो आपको अकवाम मुत्तहिदा की जो उसके अंदर जो तंजीमें शामिल है, जो उसके अंदर जो कंट्रीज़ शामिल है, उनके नाम, वो तंजीमों के नाम, वो सारी चीज़ें आपको क्या करनी है, उनके सदर मुकाम, ये सब आपको देखना है, उनके मकासद। तो अकवाम मुत्तहिदा से या यू एन ओ से रिलेटेड सारी कंसेप्ट आपको क्या करनी है, रीड करके जानी है। तो यहाँ पर जो है डब्ल्यू टी ओ क्या स्टैंड करता है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो देखिए यहाँ पर सी जो है इसका सही जवाब होगा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इसका मतलब होता है किसका, डब्ल्यू टी ओ का फुल फॉर्म है ये। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Samrat Ashoka was a ruler in the dynasty of, यानी सम्राट अशोक डैश खानदान का हुक्मरान था। तो इस पर भी ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है ये कि मौर्य हुकूमत या मौर्य सल्तनत का जो सम्राट अशोक एक हुक्मरान था। ओके, तो ये आपको जो सल्तनतें हैं या कौन कौन से खानदान से किस किस राजा ने, कौन कौन से राजा मशहूर हुए थे, हुक्म, उन्होंने हुक्मरानी किए थे या उनका दौरे हुकूमत एक मिसाली दौरे हुकूमत बन गया था, ये सारी चीज़ें आपको सेवन की स्टैंडर्ड की बुक में मिल जाएँगी। तो उसमें सम्राट अशोक का भी जिक्र किया गया है कि वो मौर्य खानदान से ताल्लुक़ रखता था। वैसे ही चंद्रगुप्त मौर्य हो गया जो कि गुप्त खानदान से ताल्लुक़ रखता था। ऐसे ही बहुत सारे आपको मिल जाएँगे। सातवाहन से रिलेटेड भी वहाँ पर आ, जो है खानदान के बारे में मालूमात दी गई, यानी जितने भी हुक्मरानों ने अब तक भारत पर हुकूमत की है उनकी सारी सारी हिस्ट्री सेवेंथ की टेक्स्ट बुक के अंदर आपको मिल जाएँगी। तो उसमें से जो सम्राट अशोक है वो कौन से खानदान से ताल्लुक़ रखता था, मौर्य हुकूमत से या मौर्य खानदान से। अगला सवाल देखिए SCIENCE से रिलेटेड है, which part which part of the which part of the plant evaporate water, यानी प्लांट का या पौधे का किस हिस्से में पानी भाप बनता है, किस हिस्से से पानी भाप बनता है, तो स्टोमेटा में बनता है या फ्रूट में बनता है। नीचे के ऑप्शन हमको देखने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि जवाब यही मौजूद है, स्टोमेटा। यानी जो which part of the plant evaporate water, यानी प्लांट के किस हिस्से का पानी भाप बन जाता है, तो स्टोमेटा का जो पानी है वो क्या होता है, भाप बन जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज कैशन, यानी कैशन क्या है, a negative charge ion, a positive charged ion या न्यूट्रल एटम या हाईली चार्ज्ड पार्टिकल्स। तो देखिए कैशन किसे कहा जाता है, कैशन कहा जाता है अब पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन जो होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, कैशन कहा जाता है। ये भी फिजिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो देखिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के तीनों भी चैप्टर आपको बहुत अच्छे से पढ़ने हैं, मतलब ये तीनों जो है सिलेबस के अंदर शामिल है, तो ये आपको एट, नाइन और टेंथ की बुक में अच्छे से मिल जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकेंडरी स्टोरेज, यानी सेकेंडरी स्टोरेज क्या है? Does not required constant power, यानी कंप्यूटर पावर का तकाजा नहीं करता। Does not assume, does not use magnetic media, ये consist of four main types of devices, चार असल किस्म के डिवाइसेस पर मुश्तमिल होता है। या does not store information for later interval, या बाद में बाजियाबी के लिए मालूमात स्टोर नहीं करता। तो सेकेंडरी स्टोरेज क्या है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा does not require constant power, यानी कंप्यूटर पावर का तकाजा नहीं करता। तो क्या है इसका सही जवाब? Does not require constant power. Okay, next question देखिए क्या है, light year is a measurement of, यानी जो नूरी साल है वो किसकी पैमाइश है, किसकी, किसको मापने के लिए नूरी साल का इस्तेमाल किया जाता है या किसे कहा जाता है लाइट ईयर। तो इसके ऑप्शन देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है speed of aeroplane, speed of rocket, stellar distance या स्पीड ऑफ लाइट। तो देखिए इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर सी है, यानी सितारों की मसाफत जो होती है उसको कहा जाता है नूरी साल या स्टेलर, स्टीलर डिस्टेंस को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state, sorry which of the following statement is false, यानी कौन सा बयान गलत है। Carbohydrates are energy giving food, यानी कार्बोहाइड्रेट जो है वो एनर्जी तवानाई मिलती है। सेकेंड स्टेटमेंट है proteins are the body building food, यानी प्रोटीन्स के खाने से जिस्म मजबूत होता है। या फैट्स लीड टू ओबेसिटी, यानी फैट्स की वजह से ओबेसिटी मोटापा बढ़ता है। या we should not include fruit in our diet schedule. तो देखिए ये बयान बिल्कुल ही गलत है कि हमें हमारे जो डेली शेड्यूल या डेली जो डाइट होता है, खाना होता है, गिज़ा होती है, उसमें फ्रूट को शामिल नहीं करना चाहिए। तो ये बयान यहाँ पर गलत हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, आखिरी सवाल है, where was the country's first aerobic composting plant setup in 1992, यानी मुल्क का पहला एरोबिक खुला खाद प्लांट 1992 में कहाँ कायम किया गया? ओके, तो इसके जो ऑप्शन है फर्स्ट है दिल्ली, सेकंड है मुंबई, उसके बाद थर्ड है कोलकाता और डी है यहाँ पर चेन्नई। तो देखिए सवाल क्या है, where was the country's first aerobic composting plant setup in 1992, यानी मुल्क का पहला आयुर्वेदिक है एरोबिक खाद प्लांट 1992 में कहाँ कायम किया गया था? तो वो है मुंबई। कहाँ कायम किया गया था इसको? मुंबई में कायम किया गया था। ओके, तो ये इसका सही जवाब है। तो आज की जो वीडियो है इसके अंदर हमने जितने भी SCIENCE हो गया, सोशल SCIENCE हो गया या जनरल नॉलेज है, ये सारे क्वेश्चन को हमने क्या किए एक ही वीडियो में आज कवर कर लिए, क्योंकि ये ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होते हैं। ओके, तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इसी तरह से हम हर सेट के सब्जेक्ट वाइज अलग अलग टॉपिक के क्वेश्चंस को कवर करेंगे, जिसकी वजह से हमको टॉपिक भी समझ में आ जाएगा, डिफिकल्टी लेवल भी समझ में आ जाएगा और एक ही तरह के क्वेश्चन को एनालाइज करने का हमको मौका मिलेगा। तो अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।